हेलो दोस्तों नमस्कार, K P Teacher ACADEMY आपका हार्दिक स्वागत है। आशा करता हूं आप स्वस्थ होंगे, अच्छे होंगे। दोस्तों आज हम सीडीपी बाल विकास शिक्षा शास्त्र का थर्ड क्वेश्चन का एक जबरदस्त सेशन लगाएंगे जो कि सीटेट परीक्षा में आपकी बहुत ही हेल्पफुल, हेल्पफुल साबित होगा। तो आज का हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कारक बालक के भाषा विकास में सहायक नहीं है? ऑप्शन देखेंगे, ए है शारीरिक स्वास्थ्य, बी है बुद्धि, सी है परिवार का सामाजिक आर्थिक स्तर, डी है प्रजातीय गुण। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन पूछा गया कि कौन सा कारक बालक की भाषा विकास में सहायक नहीं है। दोस्तों क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है और सीटेट में भी क्वेश्चन इस प्रकार के पूछे जाते हैं। तो पहले क्वेश्चन को बी केयरफुली पढ़ना होगा, उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देना है। तो क्वेश्चन नहीं में पूछा गया है, तीन ऑप्शन इसे फॉलो कर रहे हैं और एक ऑप्शन इसे फॉलो नहीं कर रहा है, तो वही हमारा नहीं वाला आंसर करेक्ट हो जाएगा। तो जैसे कि हम बात करते हैं प्रजातीय गुण भाषा विकास में सहायक नहीं होता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा इसका अकॉर्डिंग डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस काल को गृह अवस्था का काल कहा गया है? ए है वयस्क अवस्था, बी है किशोरावस्था, सी है शैशवावस्था, डी है बाल्यावस्था। क्वेश्चन पूछा गया है कि किस काल को गृह अवस्था का काल कहा गया है? तो गृह अवस्था, गृह अवस्था का काल बाल्यावस्था को कहा गया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। क्वेश्चन पसंद आए तो लाइक करें, दोस्तों के साथ में ज्यादा शेयर करें। क्वेश्चन देखते हैं, स्व मोह अथवा आत्ममोह लक्षण है। ए है शैशवावस्था का, बी है बाल्यावस्था का, सी है किशोरावस्था का, डी है प्रौढ़ावस्था का। काफी अच्छा क्वेश्चन है। तो आंसर इसका अकॉर्डिंग हो जाएगा हमारा सी। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा किशोरावस्था का। अगला क्वेश्चन देखते हैं, बालक के शारीरिक विकास को सर्वाधिक रूप से प्रभावित करने वाला कारक है। ए है पौष्टिक भोजन, बी है खेलकूद, सी है सुरक्षा की भावना, डी है आनुवंशिकता। तो क्वेश्चन में पूछा गया है कि बालक के शारीरिक विकास को सर्वाधिक रूप से प्रभावित करने वाला कारक कौन सा है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो बालक के विकास को सबसे ज्यादा कौन सा कारक प्रभावित करता है, यह क्वेश्चन में पूछा गया है। तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा आनुवंशिकता बालक के शारीरिक विकास को सबसे ज्यादा प्रभावित करने वाला कारक होगा। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, बालक प्रसंग बोध परीक्षण तीन वर्ष से दस वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है। इस परीक्षण में कार्ड में प्रतिस्थापित किए गए हैं। तो ऑप्शन देखेंगे इसके। ए है सजीव वस्तुओं के स्थान पर निर्जीव वस्तुओं को, बी है लोगों के स्थान पर जानवरों को, सी है पुरुषों के स्थान पर महिलाओं को, डी है वयस्क के स्थान पर बालकों को। तो क्वेश्चन पूछा रहा है कि बालक प्रसंग बोध परीक्षण तीन वर्ष से दस वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है। इस परीक्षण में जो कार्ड बनाए गए हैं, कार्ड में प्रतिस्थापित क्या किया गया है या क्या किए गए हैं, इस प्रकार के क्वेश्चन को समझेंगे। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा। लोगों के स्थान पर जानवरों को प्रासंगिक बोध परीक्षण में 10 से, माफ कीजिए, तीन से दस वर्ष की आयु के बालकों के लिए बनाया गया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अधिगम के विभिन्न सिद्धांत व्याख्या करते हैं। ए है अधिगम की तथ्यात्मक रूप से किस प्रकार व्याख्या की जा सकती है, बी है व्यक्ति कैसे सीखते हैं और क्या सीखते हैं, सी है किस प्रकार बालक का व्यक्तित्व सीखने में सहायक होता है, डी है बुद्धि अधिगम में किस प्रकार योगदान देती है। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि अधिगम के विभिन्न सिद्धांत किसकी व्याख्या करते हैं या क्या व्याख्या करते हैं, इस प्रकार के हम क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो जैसे हम बात करते हैं अधिगम की तथ्यात्मक रूप से किस प्रकार व्याख्या की जा सकती है, अधिगम के विभिन्न सिद्धांत हैं, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे। अगला क्वेश्चन देखेंगे, अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने स्कीमा पद का प्रयोग किया है? ए है गैने, बी है आसुबेल, सी है स्किनर, डी है जीन प्याजे। तो क्वेश्चन पूछा गया, गया है कि अधिगम के संदर्भ में निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक ने स्कीमा पद का प्रयोग किया है। पूछा जा रहा है क्वेश्चन में कि अधिगम के संदर्भ में किस वैज्ञानिक ने या किसी मनोवैज्ञानिक ने स्कीमा पद का प्रयोग किया है। इस प्रकार के क्वेश्चन को समझ सकते हैं, समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं स्कीमा की, जब भी बात आती है तो स्कीमा जुड़ा हुआ है जीन प्याजे जी से, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा स्कीम का प्रयोग किया है जीन प्याजे ने, तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें। क्वेश्चन देखते हैं, प्याजे के मतानुसार बालक में ज्ञानार्जन होता है। ए है प्रत्यक्ष शिक्षण द्वारा, बी है अनुकरण द्वारा, सी है परिपक्व मस्तिष्क होने की स्थिति में, डी है वातावरण के प्रति परिपक्व होती हुई अंतःक्रियाओं के कारण। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है कि प्याजे के मतानुसार बालक में ज्ञानार्जन होता है किस प्रकार से, ऐसे क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं बालक में ज्ञानार्जन वातावरण के प्रति परिपक्व होती हुई अंतःक्रियाओं के कारण होता है। तो आंसर इसका करेक्ट रहेगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। अप्रत्यक्ष पथ समस्याओं का उपयोग किस श्रेणी के प्रयोजनों के लिए किया जाता है? ए है बच्चे, बी है प्रौढ़, सी है चिड़िया, डी है पशु। तो क्वेश्चन पूछा गया है कि अप्रत्यक्ष पथ समस्याओं का उपयोग किस श्रेणी के प्रयोजनों के लिए किया जाता है? तो इसके अकॉर्डिंग आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारा प्रौढ़ों के लिए किया जाता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाले सिद्धांत का नाम है। ए है सक्रियात्मक अधिगम, बी है सूक्ष्म का अधिगम, सी है प्रत्यक्ष व भूल का सिद्धांत, डी है अनुबंधन। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाला कौन सा सिद्धांत है? यह क्वेश्चन को इस प्रकार से समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं, समस्या के अचानक समाधान की वकालत करने वाला सिद्धांत है जो कि सूक्ष्म का सिद्धांत है। आंसर है करेक्ट है इसके अकॉर्डिंग हमारा बी, सूक्ष्म का सिद्धांत। अगला क्वेश्चन देखेंगे के मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन देती है। ए निर्माणात्मक मूल्यांकन, बी है योगात्मक मूल्यांकन, सी है निदानात्मक मूल्यांकन, डी है उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो क्वेश्चन पूछा गया है मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का एक संपूर्ण अवलोकन करती है। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे योगात्मक मूल्यांकन के मापन की भूमिका सब सीखी हुई कुशलताओं में निष्पादन का प्रयोग या एक संपूर्ण अवलोकन करती है। तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर करेक्ट हो जाएगा योगात्मक मूल्यांकन, तो आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है। ए है इससे बालक स्वस्थ रहता है, बी है ध्यान करता है, सी है शीघ्र सीखता है, डी है प्रसन्न रहता है। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा गया है कि सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक क्या है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे शीघ्र सीखना सशक्त अभिप्रेरणा सीखने का प्रभावशाली घटक है, तो आंसर वहां करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं।
वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, हस्तशिल्प की शिक्षा दी जानी चाहिए। ए है मंदबुद्धि बालक को, बी है पिछड़े बालक को, सी है सामान्य बालक को, डी है प्रखर बुद्धि बालक को। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि हस्तशिल्प शिक्षा किस प्रकार के बालक को दी जानी चाहिए। इस प्रकार से क्वेश्चन को हम समझेंगे यहाँ पे। तो हम बात करते हैं, हस्तशिल्प शिक्षा मंदबुद्धि बालक को दी जानी चाहिए जिससे कि वो अपना जीवन यापन कर सके। तो आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा ए। अगला क्वेश्चन देखेंगे, व्यवहारिक बुद्धि को कहा जाता है। ए है मूर्त बुद्धि, बी है अमूर्त बुद्धि, सी है संज्ञानात्मक योग्यता, डी है सामाजिक बुद्धि। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यवहारिक बुद्धि किसे कहा जाता है। इस प्रकार का क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं, व्यवहारिक बुद्धि मूर्त बुद्धि को कहा जाता है। तो आंसर is correct रहेगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। टिक कर देंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन देखेंगे फिर ऑप्शन देखेंगे, इसके नीचे दिए गए ऑप्शन। पहले क्वेश्चन देखते हैं, व्यक्तित्व व्यक्ति में निहित उन मनोशारीरिक व्यवस्थाओं का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करती है। व्यक्तित्व के संदर्भ में दी गई परिभाषा निम्नलिखित में से किस मनोवैज्ञानिक से संबंधित है? ये डेफिनेशन दी गई है। ऑप्शन देखेंगे इसके। ऑप्शन है ए है कैटल, बी है आइजैक, सी है अल्पोर्ट, डी है वॉटसन। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यक्तित्व व्यक्ति में निहित उन मनोशारीरिक व्यवस्थाओं का गत्यात्मक संगठन है जो वातावरण के साथ उसके अपूर्व समायोजन को निर्धारित करती है। तो क्वेश्चन पूछा जाए कि व्यक्तित्व के संदर्भ में दी गई यह परिभाषा किस मनोवैज्ञानिक ने या किस मनोवैज्ञानिक से संबंधित है। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं, यह परिभाषा संबंधित है अल्पोर्ट द्वारा दी गई है। तो आंसर हमारा करेक्ट रहेगा इसका अकॉर्डिंग सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, स्पीयरमैन ने अपने बुद्धि सिद्धांत में निम्नलिखित में से किन दो कारकों का उल्लेख किया है? ए सामान्य एवं असामान्य, बी है विशिष्ट एवं अविशिष्ट अति विशिष्ट, सी है सामान्य एवं विशिष्ट, डी है असामान्य एवं अति विशिष्ट। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि स्पीयरमैन ने अपने बुद्धि सिद्धांत में निम्नलिखित में से किन दो कारकों का उल्लेख किया है? दो कारकों के बारे में पूछा गया है। तो जैसे कि हम बात करते हैं दोनों दो कारकों की, तो स्पीयरमैन ने अपने बुद्धि सिद्धांत में सामान्य एवं विशिष्ट दो कारकों का उल्लेख किया है। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, टर्मन ने बुद्धि को निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता माना है? ए है समायोजन, बी है अमूर्त चिंतन, सी है सीखना, डी है समस्या समाधान। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि टर्मन ने बुद्धि को निम्नलिखित में से कौन सी योग्यता माना है? तो आंसर हो जाएगा यहाँ पे हमारा टर्मन ने बुद्धि को सीखना की योग्यता माना है। तो आंसर में करेक्ट हो जाएगा सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, वीडियो को लाइक करते हैं साथ ही साथ में। गिलफोर्ड ने कारक विश्लेषण के आधार पर 150 कारकों में से कितने कारकों का पता लगा लिया है? तो ए है 25, बी है 50, सी है 80, डी है 120। तो काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि गिलफोर्ड ने कारक विश्लेषण के आधार पर 150 कारकों में से कितने कारकों का पता लगा लिया है, ये क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो गिलफोर्ड ने कारक विश्लेषण के आधार पर 150 कारकों में से जो पता लगाया है वह है 80 कारकों का पता लगा लिया है। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, संपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया के कुल सोपान पद होते हैं। ए है 3, बी है 4, सी है 5, डी है 6। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है संपूर्ण शिक्षण प्रक्रिया के कुल कितने पद या सोपान पद होते हैं। तो इसके अकॉर्डिंग बात करते हैं हम, आंसर हमारे यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा 4 कुल सोपान पद होते हैं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य स्मृति स्तर के शिक्षण से संबंधित नहीं है? ए है किसी प्रत्यय पर पूर्ण अधिकार प्राप्त करवाना, बी है दी गए दिए गए ज्ञान को यथावत ग्रहण करना, सी है मानसिक क्षमताओं का विकास करना, डी है दी गई विषय वस्तु में रुचि उत्पन्न करना। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कौन सा उद्देश्य स्मृति स्तर के शिक्षण से संबंधित नहीं है। नहीं में क्वेश्चन भी सीटेट में भी आती है, तो क्वेश्चन को हमको एक बार केयरफुली पढ़ना होगा, तब उसके अकॉर्डिंग आंसर देना है। यहाँ पे तीन ऑप्शन इसे फॉलो कर रहे हैं, एक ऑप्शन इसे फॉलो नहीं कर रहा है, वही आपका आंसर होगा, क्योंकि क्वेश्चन में नहीं में पूछा गया है, उसके अकॉर्डिंग हमें आंसर देना हुआ। तो नहीं है मानसिक क्षमताओं का विकास करना, स्मृति उद्देश्य स्तर का शिक्षण से संबंध नहीं होता है। तो आंसर इसका करेक्ट रहेगा इसका अकॉर्डिंग हमारा सी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, उपचारात्मक शिक्षण कार्यक्रम के संदर्भ में गणित विषय में तैयार किया गया योग्यता परीक्षण कहलाएगा। ए उपलब्धि परीक्षण, बी है संकलनात्मक परीक्षण, सी है निदानात्मक परीक्षण, डी है रचनात्मक परीक्षण। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि उपचारात्मक शिक्षण कार्यक्रम के संदर्भ में गणित विषय में तैयार किया गया योग्यता परीक्षण क्या कहलाएगा। इस प्रकार से क्वेश्चन को समझ सकते हैं। तो जैसे कि अभी बात करते हैं निदानात्मक परीक्षण कहलाएगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा हमारे यहाँ पे सी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको वीडियो मिलती रहेंगी। थोड़ा सा एडजस्ट करेंगे यहाँ पे। क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस शोध समस्या को क्रियात्मक अनुसंधान के रूप में चयनित किया जा सकता है? ए विद्यालयों में शिक्षकों की प्रोन्नति नीतियों में परिवर्तन किया जाए। बी है छात्र किस प्रकार परीक्षा में अनुचित साधनों के प्रयोग करने की मानसिकता बना लेते हैं। सी है माध्यमिक स्तर पर अध्ययनरत विद्यार्थियों में की बुद्धि में यौन भेद पाया जाता है। डी है भारतीय शिक्षा व्यवस्था तथा उस पर जाति भेद का प्रभाव है। तो क्वेश्चन को एक बार और देखेंगे। क्वेश्चन में कहा जा रहा है कि किस शोध समस्या को क्रियात्मक, टिक करते आएंगे यहाँ पे, किस शोध समस्या को क्रियात्मक अनुसंधान के रूप में चयनित किया जा सकता है। इस प्रकार से क्वेश्चन समझा, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जा रहा है। जैसे बात करते हैं छात्र किस प्रकार परीक्षाओं में अनुचित साधनों के प्रयोग करने की मानसिकता बना लेते हैं, तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे। वीडियो को लाइक करते हैं साथ साथ में। क्वेश्चन देखेंगे, शैक्षणिक शैक्षिक आकलन को उपयोगी एवं रुचिकर बनाने के लिए आवश्यक है कि ए शैक्षिक एवं सह शैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थियों द्वारा सीखने के संबंध में विधिवत तरीकों का प्रयोग कर सूचना एकत्रित करनी चाहिए। बी है विद्यार्थियों को पृष्ठ पोषण देने हेतु तकनीकी भाषा का प्रयोग करना चाहिए। सी है भिन्न भिन्न विद्यार्थियों की तुलना करनी चाहिए। डी है विद्यार्थियों को बुद्धिमान अथवा औसत विद्यार्थी की टिप्पणी देना चाहिए। तो क्वेश्चन देखेंगे एक बार और।
क्वेश्चन बोला जा रहा है कि शैक्षिक आकलन को उपयोगी एवं रुचिकर बनाने के लिए क्या आवश्यक है, इस प्रकार के क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं शिक्षक शैक्षिक आकलन और रुचिकर बनाने के लिए, इसके लिए हम शैक्षिक एवं सहशैक्षिक क्षेत्रों में विद्यार्थियों द्वारा सीखने के संबंध में विधिवत तरीकों का प्रयोग कर सूचना एकत्रित करनी चाहिए। तो आंसर द करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा ए। अगला क्वेश्चन देखते हैं। प्राथमिक स्तर पर बच्चों को पढ़ाने हेतु एक अध्यापक में निम्नलिखित में से क्या विशेषता होनी चाहिए? ए है कक्षा में उत्सुकता के साथ पढ़ाना, बी है शास्त्रीय भाषा का प्रयोग करते हुए दक्षतापूर्वक पढ़ाने की योग्यता, सी है दृढ़ एवं माफ कीजिए धैर्य एवं दृढ़ता के साथ पढ़ाना। ऐसा लगता है यहाँ पे ऑप्शन डी दिया नहीं गया है, कोई बात नहीं, क्वेश्चन को एक बार देखेंगे, देखते हैं इसी में से आंसर हो आपका। ये तो अच्छा है आपके लिए कि एक ऑप्शन कम कर दिया है, आपको तीन में से ही छांटना है क्वेश्चन को। तो इसकी बात करते हैं, प्राथमिक स्तर पर बच्चों को पढ़ाने हेतु एक अध्यापक में निम्न में से क्या विशेषता होनी चाहिए। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि प्राथमिक स्तर पर पढ़ाने वाला टीचर है उसमें कौन सी विशेषता होनी चाहिए, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। तो जैसे कि बात करते हैं प्राथमिक स्तर पर पढ़ाने के लिए बच्चों को धैर्य एवं दृढ़ता के साथ पढ़ाना चाहिए या होनी चाहिए। तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका और हमारा सी, कोई बात नहीं डी नहीं है तो आंसर हमारा सी मिल गया। अगला क्वेश्चन देखेंगे, काफी बड़ा क्वेश्चन है, पहले क्वेश्चन देखेंगे उसके बाद में ऑप्शन देखेंगे। काफी बड़ा क्वेश्चन है ये भी, पहले क्वेश्चन समझते हैं। प्रजातांत्रिक विचारधारा से प्रेरित एक अध्यापक विद्यार्थियों को कक्षा में कहीं भी बैठने की अनुमति प्रदान करता है। कक्षा में कुछ विद्यार्थी समूह में पाठ्य विषय वस्तु पर चर्चा कर रहे हैं और समूह रूप से अध्ययन कर रहे हैं। कुछ बालक समूह में न बैठकर अकेले ही व्यक्तिगत रूप से अध्ययन कर रहे हैं। एक अभिभावक के रूप में आपको यह व्यवस्था पसंद नहीं है, ऐसी स्थिति में आपकी क्या प्रतिक्रिया होगी? तो ऑप्शन देखेंगे इसके अब। ए, आप अपने बच्चे को विद्यालय से निकाल लेंगे। बी, आप इस प्रकार की व्यवस्था के संबंध में प्रधानाचार्य से शिकायत करेंगे। सी, आप प्रधानाचार्य से अनुरोध करेंगे कि वह आपके बालक का स्थानांतरण अन्य सेक्शन में कर दे। डी, आप शिक्षक पर विश्वास करेंगे और उसके सम्मुख अपना मत रखेंगे। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन को एक बार और समझेंगे अच्छी तरह से।
जैसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि एक टीचर है जो कि प्रजातांत्रिक विचारधारा रखता है, उससे प्रेरित होकर उसने अपने विद्यार्थी को कक्षा में कहीं भी बैठने के लिए अनुमति प्रदान कर रखी है और कक्षा में कुछ विद्यार्थी हैं जो कि समूह या ग्रुप बनाकर विषय वस्तु पर चर्चा कर रहे हैं या पढ़ रहे हैं और कुछ बच्चे समूह रूप से अध्ययन कर रहे हैं और कुछ स्टूडेंट्स हैं या बालक हैं समूह में ना बैठकर अकेले ही व्यक्तिगत अपना अध्ययन कर रहे हैं। एक पेरेंट्स को या अभिभावक को यह व्यवस्था पसंद नहीं आती है तो वह ऐसी स्थिति में कौन सी प्रतिक्रिया करे, यह क्वेश्चन में पूछा जा रहा है। जैसे कि बात करते हैं यहाँ पे ऑप्शन और देखेंगे एक बार, तो ऑप्शन के अकॉर्डिंग बात करते हैं जब हम, तो इसके अकॉर्डिंग हमारा आंसर जो होना चाहिए कि आप शिक्षक पर विश्वास करेंगे और उसके सम्मुख अपना मत रखेंगे, क्योंकि आपको टीचर पर विश्वास रखना होगा और टीचर से बात करनी होगी तभी सारी चीजें क्लियर हो पाएंगी। तो आंसर इसका करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा डी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन देखेंगे, एक शिक्षक अपने विषय के प्रस्तुतिकरण के समय अभ्यास हेतु पर्याप्त अवसर प्रदान करता है। शिक्षक द्वारा अपनाया गया शिक्षण यह प्रकार है। ए अनुदेशन, बी ए कक्षा शिक्षण, सी ए प्रशिक्षण, डी ए कक्षा में अधिगम वातावरण उपस्थित करना। तो क्वेश्चन को समझेंगे कि एक शिक्षक है अपने विषय के लिए प्रस्तुतिकरण करने के लिए समय और अभ्यास हेतु पर्याप्त अवसर प्रदान करता है अपने छात्रों को, तो शिक्षक द्वारा अपनाया गया शिक्षण यह किस प्रकार का है, इस प्रकार से क्वेश्चन को समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं इस प्रकार के शिक्षण का जो कि प्रशिक्षण होगा, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसके अकॉर्डिंग हमारा सी प्रशिक्षण। अगला क्वेश्चन देखते हैं, कक्षा कक्ष प्रक्रिया है। ए है सामान्य प्रत्यय, बी है वैज्ञानिक संप्रत्यय, सी है सामाजिक प्रत्यय, डी है प्रजातांत्रिक प्रत्यय। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, काफी अच्छा क्वेश्चन है यह, कक्षा कक्ष में प्रक्रिया किस प्रकार की है, इस प्रकार से क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे कि बात करते हैं कक्षा कक्ष की प्रक्रिया है जो कि प्रजातांत्रिक होनी चाहिए वैसे तो, मगर जब हम बात करते हैं कक्षा कक्ष किस प्रकार की प्रक्रिया है तो वैज्ञानिक संप्रत्य है, क्योंकि यहाँ पे हम एक वैज्ञानिक के तौर पर ही अपनी सारी चीजों को इंक्लूड करते हैं और प्रयोग के आधार पर सारी चीजों को पर निष्कर्ष पर पहुंचते हैं। तो आंसर क्या करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी, टिक कर देंगे यहाँ पे।
काफी बच्चे डी पे चले जाएंगे प्रजातांत्रिक प्रत्यय, मगर ऐसा नहीं है। यहाँ पे पहले हम क्वेश्चन को समझेंगे। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कक्षा कक्ष प्रक्रिया है, किस प्रकार की प्रक्रिया है, वो वैज्ञानिक संप्रत्यय है, क्योंकि हम यहाँ पे पहले तथ्यों को देखते हैं, फिर उसके अकॉर्डिंग कर, प्रयोग करते हैं और फिर हम निष्कर्ष या रिजल्ट निकालते हैं। तो वैज्ञानिक संप्रत्यय है, तो आंसर करेक्ट है इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखेंगे, फिर भी क्वेश्चन में कोई डाउट है तो कमेंट करें। क्वेश्चन देखते हैं अगला, व्यवहार का संवेगात्मक पहलू निम्नलिखित में से संबंधित होता है। ए है सीखने के संज्ञानात्मक पक्ष से, बी है सीखने के भावात्मक पक्ष से, सी है सीखने के क्रियात्मक पक्ष से, डी है सीखने के मनोवैज्ञानिक पक्ष से। तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि व्यवहार का संवेगात्मक पहलू निम्नलिखित में से किससे संबंधित है। इस प्रकार से क्वेश्चन समझाएंगे। तो जैसे कि हम बात करते हैं यहाँ पे कि सीखने के भावनात्मक पक्ष से संबंधित है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं, विकास पर आनुवंशिकता के प्रभाव की सीमा का सबसे अच्छा वर्णन निम्नलिखित में से किसके द्वारा होता है? ए आनुवंशिकता निर्धारित करती है कि कोई कितना विकसित होगा। बी आनुवंशिकता निर्धारित करती है कि किसी को कितना विकसित किया जा सकता है। सी ए ए और बी दोनों, डी ए या तो ए या बी। काफी अच्छा क्वेश्चन पूछा गया है। क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि विकास पर आनुवंशिकता के प्रभाव की सीमा का सबसे अच्छा वर्णन कौन सा करता है या किसके द्वारा किया जाता है। इस पर क्वेश्चन समझेंगे। तो जैसे यहाँ पे बात करते हैं कि आनुवंशिकता निर्धारित करती है कि किसी को या किसी को कितना विकसित किया जा सकता है, तो आंसर करेक्ट हो जाएगा इसका अकॉर्डिंग हमारा बी। अगला क्वेश्चन देखते हैं। वीडियो को लाइक करते हैं, साथ ही साथ में चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर रहे हैं, जिससे कि नोटिफिकेशन माध्यम से वीडियो मिलती रहेंगी। क्वेश्चन देखेंगे, यदि कोई बच्चा विद्यालय में हमेशा देर से पहुंचता है तो आप क्या करेंगे? ए उसे डांटेंगे ताकि वह यह गलती दोबारा ना दोहराए। बी ए प्रधानाचार्य को बताएंगे। सी ए उसके माता पिता से संपर्क करेंगे। डी ए बच्चे से बातचीत करके कारण जानने का प्रयास करेंगे। काफी अच्छा क्वेश्चन है। सीटेट में इस प्रकार क्वेश्चन काफी पूछे जाते हैं। क्वेश्चन अच्छा भी है। देखते हैं कि दोबारा क्वेश्चन देखेंगे। यदि कोई बच्चा है आपकी क्लास का और वो है क्लास या विद्यालय में हमेशा देरी से आता है तो आप क्या करेंगे? इस तो जैसे कि हम बात करते हैं, अगर बच्चा देरी से आ रहा है तो बच्चे से बातचीत करेंगे और उसके बारे में जानने का प्रयास करेंगे कि बच्चा लेट क्यों आता है। तो इसका अकॉर्डिंग आंसर हमारा करेक्ट हो जाएगा डी। तो दोस्तों सेशन हमारा यहीं पे समाप्त होता है। जबरदस्त सेशन के साथ में मिलते हैं। चैनल को सब्सक्राइब कर रहे हैं, बेल आइकन प्रेस कर रहे हैं। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम।